इससे पहले हमने अर्थ अलंकार के भेदों के विषय में पढ़ा था, आज पढ़ते हैं रूपक अलंकार। जहाँ समानता के कारण उपमेय और उपमान में एक रूपता दिखाई जाती है, यानी उपमेय पर उपमान का आरोप किया जाता है, वहाँ रूपक अलंकार होता है। जैसे चरण सरोज पखारन लागा, यानी चरण रूपी सरोज, सरोज कहते हैं कमल को, कमल रूपी पैरों को, चरणों को पखारन का अर्थ है धोने लगा। भज मन चरण कमल अविनाशी, हे मेरे मन अविनाशी चरण कमलों का भजन कर। भगवान के चरण कैसे बताए गए हैं? अविनाशी। तो कवि यहाँ क्या कह रहा है? हे मेरे मन, मैं भगवान के चरण कमलों का, अविनाशी चरण कमल, भगवान के चरण कमलों का भजन करो। यहाँ कमल चरणों पर किसका आरोप किया गया है? कमल का। फिर है कमल चरण कमल बंदो हरिराई, भगवान के चरण कमलों की वंदना करता हूँ। तो इसमें भी चरणों को क्या माना गया है? कमल। तो यहाँ एक चीज पर जब दूसरी चीज का आरोप किया जाता है, वास्तव में चीज होती नहीं, सिर्फ उसे मानी जाती है, तो उसे रूपक अलंकार कहते हैं। जैसे एक और उदाहरण ले सकते हैं, मैया में मोही चंद्र खिलौना ले, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ, माता जी मैं तो चंद्र रूपी खिलौना लेता हूँ। कौन कह रहे हैं? कृष्ण जी माता यशोदा से कह रहे हैं कि माँ मुझे चंद्रमा का खिलौना दीजिए। तो यहाँ चंद्रमा पर खिलौने का आरोप किया गया। खिलौना वास्तव में होता तो नहीं, सिर्फ उसे रूप दिया गया है। रूप दिए जाने के कारण ही इसमें रूपक अलंकार है। अब दूसरा अलंकार पढ़ते हैं, उत्प्रेक्षा अलंकार। जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना की जाए वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। इसके वाचक शब्द हैं मनु मानो मनहु जनु जानो जनहु, इन शब्दों का प्रयोग इसमें होता है। मुख मानो चंद्रमा, इस साधारण से एक लाइन है। मुख को किसका रूप, यहाँ मुख में किसकी संभावना की गई है? चंद्रमा की। मानो जिसमें लग गया है तो तुरंत समझो वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। एक और उदाहरण देखिए इसका, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात। श्याम कहा गया कृष्ण के लिए, सोहत सुशोभित हो रहे हैं, पीत पट पीला वस्त्र सुशोभित हो रहा है, श्याम सलोने गात यानी सलोने शरीर पर, कृष्ण जी का शरीर सांवला था, उनके शरीर पर पीला वस्त्र ऐसे सुशोभित हो रहा है। मनु नीलमणि शैल पर आतप प्रियो प्रभात, मानो नीलमणि पर्वत पर सुबह सुबह सूर्य की किरणें पड़ने लगी हैं। यानी पीले वस्त्र को किसका रूप दिया है? सूर्य की किरणों का। और कृष्ण के शरीर को किसका रूप दिया है? नीलमणि का। रूप नहीं, रूप नहीं दिया गया, संभावना की गई है, इसलिए इसमें कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार।
ले चला साथ में तुझे कनक ज्यों भिक्षु लेकर स्वर्ण झनक। ये निराला की सरोज स्मृति से पंक्ति। इसमें निराले जब अपनी बेटी सरोज को वापस लाते हैं अपने उसकी नानी के घर से, तो क्या कह रहे हैं, ऐसा लगा कि हे पुत्री, मुझे जब तुम मेरे साथ आई तो मुझे ऐसा लगा जैसे भिक्षु लेकर स्वर्ण झनक, यानी भिक्षु को कोई स्वर्ण मुद्रा मिल गई हो। हे पुत्री, मैं तुझे अपने साथ इसी तरह लेकर आया जैसे किसी भिखारी को कोई क्या मिल गई हो, स्वर्ण मुद्रा प्राप्त हो गई है। इन तीनों उदाहरण में उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार को एक बार फिर समझ लीजिए। जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना की जाए वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। याद रखिए इसके वाचक शब्द है मनु मानो मनहु, जनु जानो जनहु। जहाँ ये शब्द दिखाई दे जाए तुरंत समझ जाओ आप उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो सबसे सरल उदाहरण यही था इसका, ले चला साथ में तुझे कनक जो भिक्षु लेकर स्वर्ण झनक।